अस्सलाम वालेकुम welcome to Samreen cooking channel. उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज हम बनाने वाले हैं tandoori aloo. इसकी रेसिपी बहुत ही आसान है बनाने में और खाने में एकदम तंदूरी चिकन की तरह इसका टेस्ट है। इसकी रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करें। चलिए हम इसको बनाना शुरू करते हैं फटाफट। सबसे पहले मैंने यहाँ ले लिया है आलू, जिसको अच्छे से आपने पील कर लेना है और इसे बड़े बड़े साइजेस में काट लेने हैं। इतना बड़ा आप साइजेस लें जितना आपकी पीसेस जो है पक जाए। और फिर हमने लिया है दही। दही को आप एक बार अच्छे तरीके से फेंट लें ताकि इसमें कोई लम्स ना रह जाए। और फेंटने के बाद हम इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे जिसमें हम सारी चीज़ें को अरेंजमेंट करेंगे। यहाँ मैंने लिया है एक बोल जिसमें डालूँगी मैं दही। दही आपने थोड़ा ज़्यादा ही लेनी है। यहाँ मैंने दो कप दही लिया है और फिर मैंने कुछ मसाले लिए हैं जो हैं धनिया, ज़ीरा और लाल मिर्च। ये दो दो चम्मच है और चार पांच हरी लाल मिर्चें हैं। हम इसको रोस्ट कर लेंगे। रोस्ट करने के लिए मैंने एक पैन लिया है और उसमें चूल्हा ऑन करने के बाद मीडियम फ्लेम पे इसे आप रोस्ट कर लें। रोस्ट करने के बाद हम इसका एक बारीक मसाला पीस लेंगे पाउडर फॉर्म में। इन सारी चीज़ों को हम डालेंगे tandoori aloo में। उस, इससे इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा इन्हांस हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा टेस्ट इसका बढ़ जाता है। बस ये हो चुका है रेडी। अब हम इसे पीस लेंगे। पीसने के बाद <clears throat> हमने जो दही लिया था और उसमें इस मसाले को ऐड कर देना है। मसाले के बाद मैंने लिया है two tablespoon of lemon juice, उसे भी आप डाल दें। एक चम्मच लें चाट मसाला। चाट मसाले से टेस्ट बहुत अच्छा होता है। मैंने लिया है चुटकी भर कलर, थोड़ा ज़्यादा ही लें ताकि इसका कलर बहुत ही अच्छा आए। सारी चीज़ों को अच्छे से एक बार मिलाने के बाद हम इसमें फिर आलू को डाल देंगे। देख लें आप, एक सारी चीज़ें अच्छे से मिल चुकी है। अब हम आलू को इसमें डालेंगे। एक चम्मच नमक डाल दें। नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक डालें क्योंकि चाट मसाला में भी ऑलरेडी नमक होता है। आलू जो काटे थे उसको भी डाल देना है और आलू को डालने के बाद सारी चीज़ें हमने अच्छे से मिला लेनी है।
और फिर इसके बाद हम इसे पकाना शुरू करेंगे। मैंने यहाँ रखा है पैन, मैं दो पैन रखी हूँ ताकि फटाफट हो जाए दोनों चीज़ें। पैन में डालेंगे थोड़ा सा ऑयल। ऑयल डालने के बाद जो आलू थी, हमने आलू को पीसेस पीसेस करके अच्छे से पैन में डाल देना है। और जब ये पक जाएगी एक साइड से, फिर हम इसके साइड्स को चेंज कर देंगे और दूसरे साइड से भी पकाएँगे। आपने फ्लेम चूल्हे को, चूल्हे के फ्लेम को एकदम स्लो रखना है, तेज़ नहीं करना है, क्योंकि आलू के पीसेस बहुत छोटी नहीं है, ताकि इनको पकने का टाइम मिल सके। अगर हमने तेज़ कर देना, सारा पानी एब्जॉर्ब हो जाएगा और पक जाएगा। तो इसलिए हमने चूल्हे को एकदम स्लो ही रखना है और मीडियम फ्लेम पे ही पकाना है इसे, लो फ्लेम पे। देखिए, मैंने एक पैन पे सारे आलू को रख दिए हैं तंदूरी को, और अब मैं दूसरे पैन पे भी इन्हें एडजस्ट कर दूँगी। इस पे भी सारे आलूओं को रख दें। tandoori aloo बड़ी टेस्टी है खाने में। सारी आलूओं को रखने के बाद जो एक्स्ट्रा बचा हुआ इसका मसाला है, ग्रेवी है, उसको भी हम इसमें डाल देंगे आलू को डालने के बाद। देखिए सब हो चुके हैं और अब पकना शुरू हो गया है। ये देखिए थोड़ा सा ग्रेवी बचा हुआ है और अब हमने ग्रेवी को डाल देना है पूरा। थोड़ा इस पे डाल देंगे, इस वाले पैन में, थोड़ा उस वाले पैन में डाल देंगे, क्योंकि इस ग्रेवी से ही सारा टेस्ट है। और पाँच मिनट के बाद मैंने देखा तो देख सकते हैं आप, ऐसा लग रहा है नीचे साइड से पक चुकी है आलू। तो इसके साइड्स को चेंज कर दे बस। आराम आराम करके हमने पलट देना है इसे दूसरे साइड भी, ताकि ये अच्छे से पक जाए। और मैं दूसरे पैन में भी चेंज कर दूँगी इसके साइड्स को।
बस अब ये हो चुका है रेडी। ये हो चुका है रेडी। इसके बाद हमने इसे एक प्लेट में निकाल लेना है। बस डायरेक्ट मैंने इसमें प्लेन प्लेट में निकाल लिया, इसे सर्व कर दें और ये लेमन के साथ खाएँ इसे, रोटियों के साथ खाएँ, चटनियों के साथ खाएँ, बड़ा टेस्टी है। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।